Sports Tak पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जहां एक तरफ क्रिकेट वर्ल्ड कप चल रहा है, वहीं दूसरी तरफ इंडियन फुटबॉल में एक बड़ा फेरबदल हुआ है, एक बड़ा कदम AIFF ने उठा दिया है। All India Football Federation ने उन्होंने अपने जनरल सेक्रेटरी Shaji Prabhakaran को अपने पद से हटा दिया है। ये अब तक AIFF में जनरल सेक्रेटरी थे, कुशल दास को इन्होंने रिप्लेस किया था, उनकी जगह ये आए थे और ये कार्यभार संभाल रहे थे कल्याण चौबे के इस रिजीम में। और लेकिन आज ही एक खबर आती है कि AIFF ने इन्हें अपनी पोजीशन से हटा दिया है। फटाफट आपको स्टेटमेंट तो पढ़ के सुनाएंगे ही सुनाएंगे, लेकिन आ, क्या चीज कही है वो भी आपको बता देते हैं कि भाई कल्याण चौबे ने क्या कहा है वो भी आपको बारे में बता देते हैं कि क्या हुआ है ऐसा कि अचानक से ये कदम लेना पड़ रहा है। There was a lot of resentment about his functioning among the members of the AIFF which forced us to terminate his contract. यानी कि वहां पर AIFF के जो काउंसिल हैं, जो मेंबर्स हैं, वहां पर शायद इनके खिलाफ चीजें जा रही थी और शायद वहां तालमेल नहीं बैठ रहा था उस तरीके से, इसीलिए ये कदम उन्होंने उठाया है। और साथ ही साथ AIFF ने ये स्टेटमेंट भी रिलीज किया है कि भाई ब्रीच ऑफ ट्रस्ट के चलते हमने Shaji Prabhakaran को AIFF से हटा दिया है। यानी अब वो ब्रीच ऑफ ट्रस्ट क्या है क्या नहीं, कौन सी ऐसी चीज है जो लीक की है या फिर कौन सी ऐसी बात है जो कि नहीं जमी है, उसके कारण ये चीजें जो है वो हुई हैं। पिछले 12 महीनों में इन्होंने हालांकि कार्यभार जरूर संभाला है और देखा जाए तो इनका कंपनसेशन पैकेज काफी ज्यादा है जनरल सेक्रेटरी के तौर पर अगर देखा जाए, और शायद यही कहा जा रहा है कि ये सब के चलते इन्हें अपने पद से हटा दिया गया। अभी हाल ही में इन्होंने एक अपना ओपिनियन दिया था एक चीज पर, उन्होंने ये कहा था कि भाई वीडियो असिस्टेंट रेफरल यानी कि वीएआर सिस्टम या फिर वीएआर लाइट की अगर बात करें वो क्यों नहीं है हमारे यहां आईएसएल में, जबकि भूटान की फर्स्ट लीग में भी वीएआर लाइट जो है वो इंट्रोड्यूस कर लिया गया है। तो इन्होंने ये कहा था कि भाई हमारे पास पैसे ही नहीं है, हमारे पास फंड्स नहीं है AIFF के पास, इसीलिए हम वीएआर नहीं ला सकते इंडियन फुटबॉल में और यहां की लीग्स में। जबकि आप अगर देखेंगे भूटान को तो भूटान ने काफी ज्यादा डेवलप किया है, अपने फुटबॉल पर काफी ज्यादा फोकस कर रही है, लेकिन यहां पर वो सारी चीजें जो है वो नहीं हो रही हैं। उल्टा इनके पैकेजेस और इनकी मेंबर्स के साथ में तालमेल को लेकर बातचीत जो है वो हुई है। फटाफट आपको एक काम करते हैं, स्टेटमेंट दिखाते हैं जो कि AIFF ने आ, किया है। तो ये है वो स्टेटमेंट जो AIFF ने इंडियन फुटबॉल टीम ने जो है वो पोस्ट किया है और उसके बाद में लिखा है कि भाई the All Indian Football Federation hereby announces that the services of Doctor Shaji Prabhakaran have been terminated due to breach of trust with immediate effect as of November 7, 2023. The AIFF Deputy Secretary Mr. M. Satyanarayanan will take charge as acting secretary general of AIFF with immediate effect. अब जो प्रेसिडेंट होता है उसके पास में पावर रहती है कि यार वो किसे भी बना सकते हैं और अगर जो जनरल सेक्रेटरी हैं उन्हें हटा भी सकते हैं। इसीलिए कल्याण चौबे ने यह फैसला किया है और उन्होंने ही अपना जो टर्मिनेशन लेटर है Shaji Prabhakaran को, उनको वो सौंपा है और ये चीज़ें हुई हैं। तो AIFF में इंडियन फुटबॉल में ये अचानक से लंबे समय बाद में अगर देखा जाए, क्योंकि ये नई रिजीम है, वहां तक अभी कोई इस तरीके की चीज़ें देखने को नहीं मिली हैं, लेकिन अचानक से अब बदलती हुई चीज़ें जो हैं वो नज़र आ रही हैं। तो देखते हैं कि और क्या डेवलपमेंट होता है और क्या चीज़ है वो BREACH OF TRUST जो है उसके बारे में और चीज़ें पता करेंगे और आपको बताएंगे उसके बारे में कि भाई क्या चीज़ें ऐसी जो कि सही नहीं जा रही हैं अभी AIFF में। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया है। आप लाइक और शेयर जरूर करें इस वीडियो को, साथ ही साथ स्पोर्ट्स के साथ बने रहें, स्पोर्ट्स के ऐप को जरूर डाउनलोड करें। अब से कुछ देर बाद प्रीव्यू के साथ हाजिर होंगे इंग्लैंड वर्सेस नेदरलैंड्स।
मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए स्पोर्ट्स तक ऐप।